हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी पूरी पराठा, चीला, डोसा खा खा के ऊब चुके हैं तो आज हम बनाएँगे गेहूँ आटे से एकदम नया नाश्ता, वो भी इंस्टेंट, बिना किसी तैयारी के, बहुत कम सामान से, किचन के सामान से। तो चलिए देर न करते हुए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हम ले रहे हैं यहाँ पर एक कप गेहूँ का आटा। और हाँ दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में डालेंगे आधा चम्मच खड़ा जीरा, साथ में ही डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। और यहाँ पर लेंगे हम चिली फ्लेक्स या फिर कुटी हुई मिर्च। अगर ये दोनों ही ना हो तो आप यहाँ पर हरी मिर्च या फिर लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। एक चुटकी डाल रहे हैं फ्लेवर के लिए काली मिर्च। काली मिर्च का फ्लेवर इस रेसिपी में बहुत अच्छा आएगा, अगर है तो ज़रूर से डालें। और हमने यहाँ पर भरकर डाल दिया है एक कप पानी। एक कप आटा लिया है तो एक कप पानी डाल दिया है। ज़रूरत होगी तो आगे और डाल देंगे। पहले इसे मिक्स कर कर देख लेते हैं। हमें यहाँ पर एक लम्स फ्री घोल बनाना है। तो अभी ये बैटर बहुत गाढ़ा है तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया, थोड़ा मतलब आधा कप पानी और ऐड कर दिया है और डालकर अब यहाँ पर मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। एकदम नया नाश्ता है, वो भी बिल्कुल कम सामान से। देखने के बाद आप यही कहोगे कि काश ये पहले पता होता हमें, क्योंकि सुबह सुबह की जल्दबाजी में बहुत जल्दी से ये नाश्ता बन जाता है और झटपट बन जाता है। और साथ में ही हम यहाँ पर डाल रहे हैं अब हरा धनिया बारीक कटा हुआ, इसको भी डाल के हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स दे देंगे। तो यहाँ पर ये बैटर बनकर हमारा रेडी हो गया है, बिल्कुल लम्स फ्री है, कोई गुठली या गांठ नहीं है और ना ही होनी चाहिए। ना तो इसमें हमें खाने वाला मीठा सोडा यानी कि बेकिंग सोडा डालना है, ना ही दही डालना है। अगर ये सब डालेंगे तो ये डोसा बन जाएगा। आज हम डोसा नहीं बना रहे हैं, हम बना रहे हैं कुछ अलग। तो मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया है क्योंकि ये बैटर हमें थोड़ा सा और पतला चाहिए था। तो यहाँ पर आप इस घोल की कंसिस्टेंसी एक बार देख लीजिए। ये कंसिस्टेंसी ना तो बिल्कुल ज़्यादा पतली है और ना ही ज़्यादा गाढ़ी है, ये रनी है। अगर चमचे से भरकर बैटर को घेर रहे हैं तो ये आराम से रनी वे में गिर रहा है। तो इसी तरीके का घोल हमें चाहिए। तो चलिए चलते हैं अब गैस की ओर। गैस पर रखेंगे हम एक तवा। तवे को हल्का सा ग्रीस कर लेंगे, वैसे ज़रूरत नहीं है, अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं और एक्स्ट्रा तेल टिश्यू पेपर से पोंछ सकते हैं। तो मैंने एक हल्का सा तेल लगा दिया है ब्रश से और गैस की फ्लेम हम यहाँ बिल्कुल लो रखेंगे और हल्का सा तवा जब गर्म हो जाए उसके बाद एक या डेढ़ चमचा भरकर हम बैटर का डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर डेढ़ चमचा भरकर बैटर का डाल रही हूँ क्योंकि मैं ये नाश्ता थोड़ा सा बड़ा बना रही हूँ। अगर आप थोड़ा छोटा बनाना चाहते हैं तो आप एक चमचा बैटर भरकर डाल सकते हैं और बस हल्के हल्के हाथों से इसे इस तरीके से फैला दीजिए। ये डोसा नहीं है पर डोसे की तरह ये दिखता ज़रूर है। हल्के हाथों से फैलाना है, बहुत ईजी फैल जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। इस नाश्ते को हमें बनाने के लिए फ्लेम को लो ही रखना है और देखिए लो फ्लेम पे ये अच्छे से नीचे से और ऊपर से पक चुका है। तो हल्का सा मैंने तेल लगा दिया है, आपकी मर्जी है तो आप लगा सकते हैं, नहीं तो आप इसको सूखा बिना तेल के भी बना सकते हैं। और इसको बस इस तरीके से पलट देंगे, दोनों तरफ से अलट पलट कर हम इसको अच्छे से सेक लेंगे, यानी कि इसका जो आटे का कच्चापन है ये ख़त्म हो जाए। और ये देखिए बन गया हमारा मज़ेदार टेस्टी यूनिक चटपटा सा नाश्ता। मैं आपको यहाँ पर एक बार से और बनाकर दिखा देती हूँ। डेढ़ चमचा बैटर लेंगे और इसको इस तरीके से फैला देंगे। अगर कोई गैप रह जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको हल्के से घोल से फिल कर दीजिए। बस ध्यान रखिए फ्लेम को हमें यहाँ मीडियम या हाई नहीं रखना है, लो टू मीडियम के बीच में ही हमें इस नाश्ते को बनाना है। जब ये ऊपर नीचे से पक जाए यानी कलर चेंज कर ले तो आप इसको इस तरीके से पलट दीजिए। इस नाश्ते को बनने में एक मिनट से भी कम समय लगता है। तो सुबह की जल्दबाजी में टिफ़िन के लिए या बच्चों के टिफ़िन के लिए या फिर हस्बैंड के टिफ़िन के लिए आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। या रात को डिनर में कुछ हल्का फुल्का खाना हो तो आप चटनी, दही या अचार के साथ भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो आज इस रेसिपी को मैंने घर के बने होममेड अचार के साथ सर्व किया है। ना मैंने कोई चटनी ली है, ना ही कोई सॉस लिया। और आप देख सकते हैं नाश्ता हमारा कितना पतला, बारीक और सॉफ्ट बना है। तो घर में बड़े बुजुर्ग भी होंगे ना, वो भी इस रेसिपी को बहुत अच्छे से खा पाएंगे क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट है, पर खाने में ये उतना ही लाजवाब है। आप इस नाश्ते को लंबे सफ़र पर भी बनाकर ले जा सकते हैं, ये एज it is ऐसे ही बना रहता है। तो आज की रेसिपी आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.